आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hi everyone, यहाँ पर क्वेश्चन में दिया जा रहा है explain the reaction involve in the preparation of viscose rayon. तो viscose rayon के प्रिपरेशन में जो रिएक्शन आपके इन्वॉल्व होती है वो हमको बताना है, ठीक है। सो, आपका जो viscose rayon होता है, viscose rayon, ठीक है, और ये आपका जो विस्कस सॉल्यूशन ऑफ सेलुलोज कहलाता है, ठीक है। It is synthetic fibre made from the cellulose that is naturally occurring substance, मतलब सेलुलोज से आपका नेचुरल सोर्स से आपका मिलके बनता है, लेकिन ये सिंथेटिक फाइबर है। और इसका जो केमिकल स्ट्रक्चर होता है, chemical structure is chemical structure chemical structure is same as is same as that of cotton और बोल सकते हैं cellulose, same as that of that of cellulose, ठीक है, सेलुलोज के स्ट्रक्चर के सिमिलर रहता है, ठीक है। तो सेलुलोज जो है ये आपका कैसे बनता है, बीटा आ, मतलब बीटा डी ग्लूकोज की मोनोमेरिक यूनिट से मिलकर बनता है, पॉलीमराइज पॉलीमराइजेशन रिएक्शन होती है। तो यहाँ पर N molecules of beta D glucose जो है ये आपके यहाँ पर जो है आ, लगते हैं for the preparation of the glucose, sorry ये for the preparation of the cellulose. यहाँ पर जो है सेलुलोज का फॉर्मेशन होता है। तो हमको यहाँ पर जो सेलुलोज का जो आ, आपका फॉर्मेशन होगा वही हमको रिएक्शन जो है यहाँ पर बतानी है, ठीक है। सो मैं यहाँ पर जो है कुछ मॉलिक्यूल जो है ग्लूकोज के जो बना देता हूँ। सो आपका यहाँ पर जो है जैसे एन मॉलिक्यूल लगा तो मैं यहाँ पर तीन बना रहा हूँ और बाकी जो एन माइनस थ्री होंगे वो भी आ जाएंगे, तो हम यहाँ पर दिखा देंगे, ठीक है। सो ये इस तरीके से आपका जो है यहाँ पर बनेगा, ओ इधर आ जाएगा और ये जो है ये इधर इस तरीके से, ठीक है। यहाँ पर आपका जो है ये अगर ये ऑक्सीजन होगा इसके साथ ये आपका जुड़ा होगा, ठीक है, इधर, और ये जो है ये हाइड्रोजन होगा, ठीक है। और यहाँ पर जो है ये आपका क्या आ जाएगा, ये H, ये OH, ठीक है, और ये जो है ये आपका क्या हो जाएगा यहाँ पर OH और ये H, ठीक है। और यहाँ से जुड़ा होगा आपका ऊपर हो जाएगा H, नीचे हो जाएगा O, ठीक है, और यहाँ पर जो है ये H और ये सी एच टू एच, ठीक है। सो एक मतलब एक यूनिट जो है ये आपकी आ गई। अब मैं यहाँ पर जो है दूसरी यूनिट जो है बना रहा हूँ, ठीक है। दूसरी यूनिट जो है ये आपकी इस तरीके से आएगी, ठीक है। ये यहाँ पर जो है ये मैंने बना दिया, ठीक है, ये इधर जुड़ा होगा और ये जो है ये इस तरीके से आपका आ जाएगा, ठीक है।
और यहाँ पर जो है ये लगा होगा H, और यहाँ पर जो है ये H, ये OH, ठीक है, और ये ऊपर OH और नीचे H, ठीक, और क्या हो जाएगा यहाँ पर जो है ये H और ये CH2OH, ठीक है, और यहाँ पर जो है ये आपका क्या हो जाएगा, ये H हो जाएगा और ये जो है ये O हो जाएगा, ठीक। अब जो तीसरी यूनिट जो आएगी बीटा डी ग्लूकोज की, उसको भी मैं बना देता हूँ। तो ये आपका जो है यहाँ पर बनेगा ये इस तरीके से, और ये जो है ये आपका इधर तीसरी यूनिट जो है मैं बना रहा हूँ, ठीक है, और ये जो है ये आपकी यहाँ पर जो है ये इस तरीके से ये बन गई आपकी तीसरी यूनिट। सो अब यहाँ पर आ जाएगा ये H, ये आपका जो है H O H और ये आपका OH और ये H, ठीक है, और यहाँ पर जो है ये आपका क्या हो जाएगा, ये O से आपका यहाँ जुड़ा होगा, ठीक है, ये H हो जाएगा और यहाँ पर जो है ये आपका ये H हो जाएगा, ये CH2OH आ जाएगा, ठीक है। सो ये जो है ये आपके यहाँ पर इस तरीके का स्ट्रक्चर जो है ये फॉर्म करता है, ठीक है। सो अगर हम इनकी बात करें कि ये जो आपकी लिंकेज आई है ये आपकी बीटा लिंकेज कहलाएगी। क्या कहलाएगी? ये आपकी बीटा लिंकेज जो है ये कहलाएगी बीटा लिंकेज। और बीटा लिंकेज जो है ये आपकी फॉर्म हो रही है किसके बीच में, C1 of first glucose, ठीक है, किसी फर्स्ट ग्लूकोज का अगर C1 कार्बन एटम और आपका जो है C4 carbon atom of another glucose, तो C1 C4 जो है यहाँ पर जो है लिंकेज हो रही है बीटा लिंकेज, ठीक है, ये अनदर ग्लूकोज का C4 और ये फर्स्ट का आपका C1, तो इनके बीच में जो है लिंकेज हो रही है। और आपका जो है यहाँ पर तीन जो है यूनिट जो है मैंने बना दिए, तो यहाँ आपकी जो है बकाया जो है एन माइनस थ्री बची होंगी, एन माइनस थ्री यूनिट जो है ये बची हैं, ठीक है, यूनिट्स, ठीक है, कुछ। तो आपका ये स्ट्रक्चर जो है ये कहलाएगा सेलुलोस, और यही जो है रेयॉन, यही आपका जो है viscose rayon का जो है कहलाएगा, क्योंकि विस्कस सॉल्यूशन ऑफ सेलुलोस ही viscose rayon कहलाता है, ठीक है। सो इस तरीके का आपका यहाँ पर जो है स्ट्रक्चर होगा और साथ में आपकी रिएक्शन इसी तरीके की होगी, ठीक है। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।